जय हिंद साथियों। चीन, चीन के मारे भारत नहीं बल्कि पूरी दुनिया परेशान हो गई है। चीन से नए नए वायरस आते जा रहे हैं। कोरोना ख़त्म नहीं हुआ था कि हंता आया, हंता ख़त्म नहीं हुआ कि एक और नए वायरस ने जन्म दे दिया है, जिसका जन्म स्थान भी चीन माना जा रहा है। तो उस वायरस का नाम है टिकबोर्नवायरस। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे टिकबोर्नवायरस के बारे में, इसके संक्रमण तथा इसके लक्षणों के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि पूरी दुनिया में Covid19 अर्थात कोरोना वायरस महामारी के कारण लाखों लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और अब हाल में ही चीन ने एक और नए वायरस से दस्तक दे दी है। इस नए वायरस को टिकबोर्नवायरस कहा जाता है और अधिकारियों ने इसके मानव से मानव संचरण अर्थात मानव से मनुष्य से मनुष्य ट्रांसफ़र की संभावना के बारे में भी चेतावनी जारी कर दी है। टिकबोर्नवायरस क्या है? ऐसा कहा जाता है कि वायरस टिक के काटने के माध्यम से प्रेषित हो जाता है अर्थात ट्रांसफ़र हो जाता है, जिसे थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम के साथ गंभीर बुखार या SFTS जिसे कहा जाता है server fever with thrombocytopenia syndrome के वायरस के रूप में पहचाना जाता है। प्रमुख चीनी दैनिक ग्लोबल टाइम्स के अनुसार, जो वहाँ का अखबार है उसके अनुसार, पूर्वी चीन के जियांगसू प्रांत के साल के पहले छमाही में 37 से अधिक लोगों के इस वायरस से संक्रमित होने की सूचना दी है और बाद में 23 लोगों को पूर्वी चीन के अनहुई प्रांत में संक्रमित इसी वायरस के कारण पाया गया था। यहीं आपको बता दें कि यह बीमारी नई नहीं है या SFTS वायरस कोई नया वायरस नहीं है। थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम के साथ गंभीर बुखार एक टिकबोर्नवायरस संक्रमण है जो SFTS वायरस या SFTSV के कारण होता है, जिसे हुईयांगशान बानियावायरस भी कहा जाता है। तो हमें याद रखना है यहाँ पर कि टिकबोर्नवायरस को क्या भी और भी कहा जाता है, तो हुईयांगशान बानियावायरस भी कहा जाता है। 2009 में इसकी पहचान चीन और उसके बाद दक्षिण कोरिया, जापान और वियतनाम में हुई थी। वर्ष 2011 में चीन ने इस वायरस के रोगजनकों को अलग कर दिया था और यह बनियावायरस श्रेणी का है या बानिया विराडी फैमिली का भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं टिक के काटने के बारे में। तो टिक मूल रूप से कीड़े होते हैं, अर्थात टिक जो नाम है वह एक कीड़े का नाम है जो आमतौर पर सड़क या घर के बाहर पाए जाते हैं। आमतौर पर वे घास, पेड़ों, झाड़ियों और पत्तों के ढेर में रहते हैं। कुल मिलाकर हमारे आसपास हमें ध्यान रखना है कि गंदगी ना हो और जितने भी पेड़ पौधों के पत्ते या कचरा रहता है उसको हमें दूर फेंकना होगा। इसके साथ ही वे कुत्तों और बिल्लियों जैसे पालतू जानवरों में भी पाए जाते हैं। टिक बाइट तब होता है जब ये कीड़े त्वचा को काटते हैं। जैसे जिस तरह से चींटी हमारे शरीर को काट लेती है, उसी तरीके से कीड़े जब त्वचा को काटते हैं, जबकि टिक बाइट आमतौर पर हानि रहित होती है और लक्षण नहीं दिखते हैं, लेकिन वे कुछ गंभीर बीमारियों और संक्रमणों से संक्रमित कर सकते हैं जो कि हमारे लिए घातक हो सकते हैं। उदाहरण के लिए लाइम रोग, रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर इत्यादि।
टिक बॉर्न बीमारी के लक्षण क्या हैं? तो कई टिक बॉर्न बीमारियों के लक्षण समान हो सकते हैं। टिक संबंधी बीमारियों के सबसे आम लक्षण हैं बुखार या ठंड लगना, फीवर और चिल्स, ठीक है। इसके साथ ही त्वचा पर चकत्ते पड़ना जिसे रैशेस कहा जाता है, दर्द एवं पीड़ा। टिक जनित रोग के लक्षणों में सिर दर्द, थकान और मांसपेशियों में दर्द शामिल होता है। इसके अलावा लाइम रोग के साथ एक व्यक्ति जोड़ों के दर्द का अनुभव कर सकता है। इन लक्षणों की शुरुआत और गंभीरता रोगी के रोग और सहनशीलता के स्तर पर निर्भर हो सकती है। कुल मिलाकर कोरोना वायरस की तरह इसमें भी आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता या इम्यूनिटी पावर जितनी अधिक होगी, आप उतना इससे बच सकते हैं। टिक बॉर्न बीमारी के परिणाम स्वरूप हल्के लक्षण हो सकते हैं और इनका उपचार घर में संभव है, परंतु गंभीर संक्रमण होने पर अस्पताल में भर्ती होना पड़ सकता है। इन बीमारियों का एंटीबायोटिक दवाइयों के साथ आसानी से इलाज भी संभव हो पाया है। चिकित्सकों के लिए इन बीमारी को पहचानना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा ऐसा कहा जाता है या कहा जा सकता है कि संक्रमण की प्रारंभिक पहचान और उपचार गंभीर जटिलताओं के जोखिम को कम कर सकती है। अब बात करें कि यह बीमारी कैसे फैल सकती है, तो शेंग जिफोंग के अनुसार, जो वहाँ के एक व्यक्ति हैं, उनके अनुसार, जो कि first affiliated hospital under Zhejiang university के एक डॉक्टर हैं, इन्होंने कहा है कि मनुष्य से मनुष्य संचरण की संभावना इसके वायरस की हो सकती है और साथ ही रोगी रक्त या मस्कस के माध्यम से दूसरों को यह वायरस ट्रांसफ़र हो सकता है। बनिया वायरस के बारे में बात करें तो सीडीसी के अनुसार बनिया विराइड एक सिंगल स्ट्रैंड वाले आरएनए वायरस का एक बहुत बड़ी फैमिली का एक रूप है, यानी कि 300 से अधिक वायरस इसमें वायरस के 5 जेनेरिया होते हैं, जैसे आर्थोबुनिया वायरस, फेलोबा वायरस, नेरो वायरस, हंता वायरस और टास्पो वायरस। यही आपको बता दें कि टास्पो वायरस केवल पौधों को संक्रमित करता है। कुल मिलाकर जो बनिया वायरस है इसमें कुल 5 जेनेरिक या इसके 5 अन्य भाग भी होते हैं, जिसमें से टास्पो वायरस होता है या केवल पौधों को संक्रमित करता है, मनुष्य को नहीं। इसके साथ ही वे संचरित होते हैं और आर्थ्रोपोड्स जैसे कि मच्छर, टिक, सैंडफ्लाइज और कृदंतकों अर्थात रोडेंट्स द्वारा पाए जाते हैं और कभी-कभी मनुष्यों को संक्रमित कर सकते हैं। साथ ही यह भी देखा जाता है कि बनिया विराइड वायरस फैमिली के विभिन्न वायरस मनुष्यों में, पशुओं में और कभी-कभी दोनों में गंभीर बीमारियों को भी पैदा कर सकते हैं। तो यह थी पूरी चर्चा टिक बॉर्न वायरस के बारे में, उसके संक्रमण व लक्षण के बारे में, जो कि चीन से एक और नए वायरस की दस्तक की आहट है। तो अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।